हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आपका एक लास्ट पेपर रह गया है सोशल साइंस, इसको भी आपको जम कर पढ़ लेना है। जितना मैं आपको बताऊंगी उतना पढ़ लीजिएगा कि क्वेश्चन आपका मैच हो गया, गारंटी है। इसमें पूरा मैं आपको सॉल्यूशन करवाऊंगी पेपर का, ठीक है। एक एक क्वेश्चन आपका मैच होगा। मैंने आपको इंग्लिश में ही बोला था, प्लीज़ कमेंट करने से पहले आप पूरा वीडियो देखा करो कि मैंने उसमें क्या बोला है, ठीक है। जो मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताती हूँ वहाँ से भी क्वेश्चन पूछे आते हैं। मैंने आपको इंग्लिश में बोला था, तो जो जो मैंने एक्स्ट्रा बोला था वहाँ से भी क्वेश्चन मिले हैं। ये पेपर देखने के बाद आपको आइडिया लग जाएगा कौन कौन से क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैंने हिस्ट्री का पूरा सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करवा दिया है, वन शॉट रिवीजन वो देख लीजिएगा। यहाँ से क्वेश्चन आपको डेफिनेटली एग्जाम में मिलेंगे। जो भी मैं आपको एक्स्ट्रा फैक्ट बताऊंगी, जो भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगी, वो आपको अच्छे से कर लेने हैं। हिस्ट्री का मैंने आपको पूरा प्रोवाइड करवा दिया, वन शॉट रिवीजन वो देख लीजिएगा। बीस नंबर आपके पूरे पक्के हो जाएंगे। जितना मैंने उसमें बताया वो अगर आपने कर लिया ना, एक एक क्वेश्चन आपका मैच होगा। एमसीक्यू के लिए जो कमेंट कर रहे थे बच्चे, तो मैंने चार वीडियो प्रोवाइड करवा दिए हैं हिस्ट्री के, ठीक है। एक हिस्ट्री का आपको पूरा मिलेगा उसमें सारे चैप्टर, उसके बाद ज्योग्राफी, सिविक्स, इकोनॉमिक्स, चार वीडियो वो देख लीजिएगा। आपको क्या करना है, class tenth social science दो हज़ार तेईस चौबीस के नाम से जो प्लेलिस्ट बनी हुई है वहाँ पे जाके आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे विद सॉल्यूशन, वो देख लीजिएगा। मैं आपके क्वेश्चन मैंने करवा दिए, वो देख लीजिएगा कि क्वेश्चन आपका मैच होगा, ठीक है। वीडियो के एंड तक जरूर रहना क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगा, ठीक है। यहाँ से क्वेश्चन आपको डायरेक्टली पेपर में मिलेंगे। तो चलिए देख लेते हैं पहले एमसीक्यू। फर्स्ट एमसीक्यू है, निरंकुशवाद का तात्पर्य है। तो इजली आप कर लेंगे निरंकुश, जिसपे किसी का अंकुश नहीं होता है, ऐसी शासन व्यवस्था जिसमें सत्ता पर किसी का अंकुश नहीं होता है, ठीक है। आपको एमसीक्यू की वीडियो देख लेना चार, अगर वो आप देख लेंगे ना आपके ट्वेंटी के ट्वेंटी एमसीक्यू मैच हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ से भी आपको क्वेश्चन मिलेंगे। उदारवाद का मतलब क्या होता है, संपत्ति से कोई रिलेशन है नहीं इसका, आप ऐसे भी एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। कुछ भी नहीं है इसमें से। व्यक्ति को स्वतंत्रता और कानून के समक्ष समानता, तो ऑप्शन सी हो जाएगा। ये दोनों क्वेश्चन में जो डेफिनेशंस है ना, वहां से ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये देखो मैंने आपको करवा दिया जलियांवाला बाग, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को ये घटना हुई थी, ध्यान रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आपको अच्छे से याद रखना, मैंने आपको एमसीक्यू में भी करवाया था और हिस्ट्री में जो मैंने आपको वन शॉट रिवीजन करवाया उसमें पूरा ये अच्छे से करवाया, ठीक है। तो ये गोलियां किसने चलवाई थी, गोलियां किसने चलवाई थी, इजीली कर लेंगे आप, जनरल डायर ने, बहुत ही फेमस है। इटली का एकीकरण बहुत इंपॉर्टेंट है, जर्मनी और इटली का एकीकरण। इसमें ट्रिक बताई थी कि ऑटो से जर्मनी घूमने गए, ठीक है। तो कौन हो जाएगा, बिस्मार्क, ऑटो वॉन बिस्मार्क। देखो यहाँ पे आधा नाम आ गया है, पूरा नाम है ऑटो वॉन बिस्मार्क, ठीक है। और इटली क्या खरीदी, बाल्टी, तो इसके मेन कौन हो जाएंगे, गैरीबाल्डी, ठीक है। ध्यान रखना, जैसी भी आपको जो ट्रिक सिंपल लगे वो कर लीजिएगा, क्योंकि एग्जाम में आपको बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना, ठीक है। एकदम से सही होना चाहिए, तो आप ट्रिक से करेंगे तो आप भूलेंगे नहीं। चौरी चौरा कांड बहुत इंपॉर्टेंट है, ये मैंने आपको अच्छे से करवा दिया हिस्ट्री में, और इसकी डेट याद कर लेनी है आपको उन्नीस सौ बाईस। कहीं कहीं चार फरवरी मिलता है, कहीं कहीं पाँच फरवरी मिलता है, तो आपको ध्यान रखना, पर ईयर उन्नीस सौ बाईस ही है, ठीक है। ये उत्तर प्रदेश के गोरखपुर जिले में, ठीक है, एक कस्बा है, वहां पर ये घटना हुई थी, इसीलिए वो चौरी चौरा कांड के नाम से जाना जाता है, ठीक है, समझ गए। इसमें हो जाएगा गठबंधन सरकार। हिंदी किस प्रकार की भाषा है, इजीली कर लेंगे, राजभाषा है।
इसका लॉन्ग क्वेश्चन भी है, ये हो जाएगा ऑप्शन डी। नेपाल में राजतंत्र की समाप्ति 2008 में हुई थी। भारत में केंद्र शासित प्रदेश कितने हैं? तो आप इजीली कर लेंगे, एट हैं, और अगर राज्य पूछे जाए तो वो भी कितने हैं? ट्वेंटी एट। समझ गए? ट्वेंटी नाइन आप नहीं करेंगे ना, इसमें सेवन करेंगे, तो एट और ट्वेंटी एट ध्यान रखना। ओके, इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछे गए। हरा सोना किसे कहा जाता है? आपको ऑप्शन के अकॉर्डिंग चूज करना है। यहाँ पे हरे पेड़ हो जाएगा। चाय की पत्तियों को भी हरा सोना बोला जाता है, बांस को भी बोलते हैं, तो ध्यान रखना यहाँ पे हरे पेड़ हो जाएगा। ठीक है, जलमंडल का कितना प्रतिशत भाग समुद्री जल के रूप में उपलब्ध है? तो 97.5। कितना है? 97.5%। ओके, रबी खरीफ की फसलें आपको याद होनी चाहिए, मैंने ट्रिक से करवा रखी है। ठीक है, इनका बोने का समय सर्दियों में होता है, अक्टूबर दिसंबर। इसमें गेहूं चना ये सब आते हैं, मैंने ट्रिक से करवा रखे हैं, देख लीजिएगा। एमसीक्यू के लिए मैंने आपको बोल दिया, वो चार वीडियो देख लीजिएगा, आपका कवर हो जाएंगे। ये वाला क्वेश्चन मैं आपको करवा चुकी हूँ, डिक्टो सेम टू सेम है। इसमें हो जाएगा सीमेंट, ये भी सेम है। खनिज वाला चैप्टर आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है, बहुत पूछा जाता है। इसमें हो जाएगा लौह इस्पात उद्योग, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है, लौह इस्पात उद्योग। सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ था? तो ये हुआ था अक्टूबर 2005 में, ठीक है। भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत कब हुई थी? भारत में आर्थिक उदारीकरण की शुरुआत कब हुई थी? 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को, ठीक है। विकास का महत्वपूर्ण घटक, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है, विकास किसे कहते हैं, इसके घटक बताइए, और इसका सही आंसर हो जाएगा औसत आय। मैंने हिस्ट्री तो आपको करवा दी, मैं आपके क्वेश्चन भी बता दिए। अब एक वीडियो आपको और मिलेगा, उसमें आपको ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और सिविक्स सभी के मिक्स क्वेश्चन होंगे इंपॉर्टेंट, वो आपको कर लेने हैं। इसके बाद ये डेफिनेशन बहुत पूछी जाती है, इंपॉर्टेंट है। जब एक देश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर व्यापार किया जाता है तो उसे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहते हैं। शिशु मृत्यु अनुपात निकाला जाता है, एक हज़ार जीवित बच्चों पर निकालते हैं, ठीक है। आपको मैंने half yearly first term pre board के जो क्वेश्चन प्रोवाइड करवाए थे विद सॉल्यूशन, वो भी आपको देख लेने हैं, ठीक है। यूरोप में राष्ट्रवाद का आशय है, मैंने आपको कल वाली वीडियो में करवा दिया, ये क्वेश्चन अभी आपको दिखा दूंगी, ये भी करवा दिया है, ठीक है। असहयोग आंदोलन, अब देखो इस वाले चैप्टर में आपको सारे आंदोलन पढ़ लेने हैं, असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, यहाँ से क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाएगा, ठीक है। गांधी जी का क्या योगदान था, सारे मैंने करवा दिए, देख लीजिएगा। और ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। कारण और प्रभाव, लोकतंत्र किसे कहते हैं, उसकी विशेषताएं आपको पढ़नी है। एक क्वेश्चन ये आपको करना इंपॉर्टेंट है, अभी आपको बताऊंगी ये वाला भी, ठीक है। ये भी लोकतंत्र में से पूछा गया था, फोर मार्क्स में ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। विदेशी व्यापार किसे कहते हैं, भारत में विदेशी व्यापार की दो विशेषताएं पूछी गई हैं, ठीक है, अभी आपको बताऊंगी। यदि किसानों को सिंचाई और विपणन में व्यापार विक्रय को, ठीक है, अगर ये सुविधा उपलब्ध कराई जाती है तो रोजगार और आय में वृद्धि कैसे होगी, फोर मार्क्स में भी आपको बताऊंगी ये भी, ठीक है। ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से कर लेने हैं।
अलग अलग कोड आते हैं, ठीक है, किसी भी कोड में क्वेश्चन रिपीट हो सकते हैं। वनों की हानि, यहाँ से क्वेश्चन आपको मिलेगा, वन वाला, मृदा वाला, ये सारे आपको कर लेने हैं। वनों की हानि से क्या आशय है? वनों की हानि से होने वाले किन्हीं तीन प्रभाव को, किन्हीं तीन प्रभावों का उल्लेख कीजिए। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। भूमि संसाधन बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी पूरा सॉल्यूशन करवा दूंगी, मैंने जो आपको वीडियो प्रोवाइड करवाया है वहाँ पे भी ये क्वेश्चन मिल जाएंगे आपको। इसमें जो मैप के क्वेश्चन आए वो आपको जरूर करने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी बताऊंगी, ठीक है। पहले आप क्वेश्चन देख लीजिएगा, मैं साथ ही साथ आपको पूरा सॉल्यूशन दिखा दूंगी, ठीक है। ठीक है, आर्थिक महामंदी कब हुई थी? उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, हंड्रेड परसेंट स्टार जितने लगाने लगा लीजिएगा, पूछा जाएगा ये, ठीक है। मैंने आपको ये सॉल्यूशन मैं करवा दिया, देख लीजिएगा इसके कारण, प्रभाव, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। उन्नीस सौ उनतीस में हुई थी, एमसीक्यू यहाँ से पूछा सकता है। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? सत्रह सौ नवासी हुई थी, ये भी पूछा जा सकता है, ये आपको ध्यान रखना है। जर्मनी इटली का मैंने बता ही दिया। गांधी जी की पुस्तक का नाम हिंद स्वराज, ये आपको बता ही दिया। करो मरो नारा किसने दिया था? गांधी जी ने। ये सारे क्वेश्चन आपको याद रखने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने आपको कल वाले वीडियो में करवाया ही था, अभी आपको फिर से दिखा दूंगी। वो वाले वीडियो जरूर देख लीजिएगा, आपके बीस नंबर पक्के हो जाएंगे, आपके पूरे सेवेंटी मार्क्स सिक्योर होंगे अगर आपने चार वीडियो एमसीक्यू के देख लिए। एक हिस्ट्री का आपको देखना है बीस नंबर के लिए, वो देखना है, ठीक है। ये तो आपका हो ही गया। एक वीडियो आपको और मिलेगा ट्वेंटी मार्क्स के लिए, वो देख लीजिएगा, पूरे सेवेंटी मार्क्स सिक्योर हो जाएंगे। और ये क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट है ही, ये भी आपको करने हैं अच्छे से याद। संघवाद क्या है, ठीक है, इसकी विशेषताएं। नारीवाद का अर्थ पूछा गया, देखो यहाँ पे ये एमसीक्यू में पूछा गया था ना अभी, तो वही है, अभी आपको सॉल्यूशन दिखा दूंगी इसका। एक क्वेश्चन है, बहुराष्ट्रीय कंपनियां विभिन्न देशों की उत्पादन प्रक्रिया को एक दूसरे से जोड़ती हैं, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उपभोक्ता के तीन अधिकार अभी आपको बताऊंगी। बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, आपको अच्छे से याद करना है, ठीक है। अभी आपको बताऊंगी। ये चॉइस में है, आपको सारे सारे क्वेश्चन याद करने हैं, ठीक है, क्योंकि किसी ना किसी पेपर कोड में ये क्वेश्चन रिपीट होंगे हंड्रेड परसेंट। भूमि किस प्रकार का अत्यधिक महत्वपूर्ण प्राकृतिक संसाधन है, इसके महत्वपूर्ण तथ्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है। ये क्वेश्चन ये है, तो पहले इसका सोल्यूशन देख लेते हैं, फिर हम करेंगे मैप के क्वेश्चन, ठीक है। जैव विविधता का अर्थ ये आपको अच्छे से कर लेना है, ठीक है। जैव विविधता किसे कहते हैं? जहां पर जीवों की विभिन्न जातियां पाई जाती है वो कहलाती है जैव विविधता। जैव विविधता किसे कहते हैं? जहां पर अलग अलग जातियां, बहुत सारी अलग अलग जातियां पाई जाती है, वो होती है जैव विविधता, ठीक है। पश्चिमी घाट में बहुत ज़्यादा जैव विविधता पाई जाती है, अलग अलग वैरायटी की। जैसे कि आप किसी गार्डन में गए, वहाँ पर एक ही तरह के फूल हैं, बस रोज ही रोज हैं, तो वहाँ पे जैव विविधता नहीं कहलाएगी। वहाँ पे हर तरह का अगर फूल होगा, हर टाइप का होगा, तब कहेंगे कि वहाँ पे जैव विविधता है। समझ गए? अलग अलग जातियाँ जहाँ पे पाई जाती हैं उसे बोलते हैं जैव विविधता। तो पश्चिमी घाट में बहुत पाई जाती है, इसका महत्व है, ठीक है, कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये भूमि संसाधन वाला, इसकी डेफिनेशन आप करेंगे, इसके तीन महत्व लिख देंगे। ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये कर लीजिएगा। ये क्वेश्चन ये है ना, वनों की हानि से क्या अर्थ है, इसके प्रभाव क्या होते हैं, तो आप ये डेफिनेशन लिख देंगे इसकी। ये कारण भी आप कर लीजिएगा, क्योंकि कारण भी पूछ सकता है एग्जाम में, ठीक है, तो आपको ये भी याद कर लेना है, ठीक है। वन हानि के प्रभाव, वन हानि के कौन कौन से प्रभाव हैं, ये आपको याद कर लेना है, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
ये सारे पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। भूक्षरण का अर्थ होता है मृदा अपरदन, ठीक है, मिट्टी के ऊपरी परत का बहना। इसके आप उपाय भी कर लेंगे, ठीक है, उपाय पूछे जाएंगे तो आप उपाय भी कर लेंगे। वन नीति की घोषणा, तो ये सारे आप कर लीजिएगा। नारीवाद का अर्थ पूछा गया है, उसके साथ ये वाला लिख देंगे आप पॉइंट में, ठीक है, तो यहाँ तक आप कर लीजिएगा, ओके। एक आया विदेश व्यापार किसे कहते हैं, ठीक है, तो आप यहाँ तक करेंगे। इसकी विशेषताएं देख लेते हैं, ये इसकी विशेषताएं आपसे एग्जाम में दो पूछेंगे इसमें, तो आप ये हेडिंग में कर देंगे, ठीक है। आपको हेडिंग पता होनी चाहिए, उसके अंदर आप थोड़ा थोड़ा लिख देंगे। दो पूछेंगे तो आप दो याद कर लीजिएगा। उपभोक्ता के अधिकार पूछेंगे तो ये देख लेते हैं, इतना आप लिख देंगे, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कब आया था, 1986 में आया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एमसीक्यू बनेगा, ठीक है। एक पहला अधिकार लिख दिया, उसके बाद आपको ये सेकंड कर लेना है। हेडिंग आप सारी याद किया करो, बस उसके अंदर आप पूरा ना करके थोड़ा थोड़ा कर लिया करो बस। उसके बारे में अगर आपको थोड़ा सा ही पता होगा ना तो आप लिख तो देंगे, अगर आपको उसका मीन्स ही नहीं पता है तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। इसलिए सभी क्वेश्चन आपको अपने टच में रखने हैं, मतलब उसको पढ़ना जरूर है। ये चार अधिकार हो गए, जितने भी आपसे एग्जाम में पूछ रहे हैं उतने आप लिख देंगे। ये क्वेश्चन इस पेपर में नहीं आया, पर किसी ना किसी कोड में क्वेश्चन जरूर मिलेगा, आपको अच्छे से याद रखना, ठीक है। ये अंतर बहुत पूछा जाता है, अच्छे से कर लीजिएगा। प्री बोर्ड में, हाफ ईयरली में ये क्वेश्चन मैंने कई बार देखा है, तो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये अंतर आपको जरूर याद करना है, इस पेपर में नहीं है बट आपको एक्स्ट्रा में याद कर लेना है, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको ये याद करना है, तीन क्षेत्र, ठीक है, प्राथमिक, द्वितीयक, तृतीयक। यहाँ से एमसीक्यू में भी पूछा जाता है और लॉन्ग में भी पूछा जाता है, तो अच्छे से आपको करने हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी ना किसी कोड में ये क्वेश्चन जरूर मिलेगा, आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। प्राथमिक, द्वितीयक, ये रहा तृतीयक, ठीक है, यहाँ तक कर लीजिएगा बस। एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्पल से क्वेश्चन में पूछ लेगा, ऐसे दे देगा शिक्षक डॉक्टर कौन से क्षेत्र में आते हैं, तो ये तृतीयक क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपको एग्जाम्पल से एमसीक्यू तैयार हो जाएंगे और शॉर्ट में और लॉन्ग में ये पूछा ही जाता है, तो अच्छे से आपको याद कर लेना है। क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, संघवाद क्या है, इसकी विशेषताएं अच्छे से आपको याद करना है। इस पेपर में भी आया हुआ है, इस पेपर में भी ये क्वेश्चन पूछा गया है और वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये चार आपको विशेषताएं कर लेनी है, इसकी डेफिनेशन, संघवाद क्या होता है और इसकी विशेषता लिखिए, ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है। एक क्वेश्चन आपको ये याद करना है, बहुत इंपॉर्टेंट, मैं आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन बता रही हूँ, ये आपको जरूर याद करना है, ठीक है। लोकतंत्र की परिभाषा बहुत पूछा है तो इसकी विशेषताएं, तो ये आपको विशेषताएं इसकी याद कर लेनी है, ओके। एक क्वेश्चन आपको ये करना है, टॉप पे रख लो इन क्वेश्चनों को, आपको अच्छे से याद रखने हैं, हंड्रेड परसेंट किसी ना किसी को, ठीक है। इससे आपके एमसीक्यू भी तैयार हो जाएंगे। पूछ लेगा लकड़ी कोयला कौन सा साधन है, लकड़ी कोयला कौन से साधन है, ऊर्जा के परंपरागत साधन है या फिर गैर परंपरागत साधन है। तो ये साधन कौन से होते हैं जिन्हें बनने में लाखों करोड़ों वर्ष लग जाते हैं, ठीक है, ये होते हैं। और इसमें क्या होता है, ईजिली हम दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। ध्यान रखना ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट में भी मिलेगा आपको, शॉर्ट में भी आपको मिलेगा और आपको एग्जाम्पल में भी पूछेगा एमसीक्यू, तो आपको याद कर लेना है, ठीक है। तो आपको ये चार पॉइंट याद कर लेने और एग्जाम्पल, ओके।
एक क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाता है, ठीक है, आपको चाय, चावल और गन्ना तीनों की अच्छे से भौगोलिक दशाएँ कर लेनी, तापमान कितना चाहिए, वर्षा कितना चाहिए, बहुत सिंपल है, ये आपको अच्छे से कर लेना है, ठीक है। ये गन्ना वाला सॉल्यूशन आपको इसके बाद जो वीडियो प्रोवाइड करवाऊंगी ना उसमें और मैं आपको अच्छे से करवा दूंगी। यहाँ पे मैंने आपको क्वेश्चन मेंशन कर दिए हैं, ये आपको याद कर लेने हैं। एक क्वेश्चन आपको ये तैयार करना, भारत में संचार के साधन कौन कौन से होते हैं, ठीक है, दूरदर्शन हो गया, आकाशवाणी हो गया, सोल्यूशन आपको मैं करवाऊंगी तो उसमें करवा दूंगी, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको ये तैयार करना है, भारत में पाई जाने वाली विभिन्न प्रकार की मिट्टियां, जलोढ़ मृदा हो गया, काली मृदा हो गया। काली मृदा में कौन सी खेती सबसे ज़्यादा होती है, ये क्वेश्चन यहाँ से बहुत पूछा जाता है। काली मृदा में कौन सी खेती बहुत अच्छे से होती है, तो वो है कपास, ठीक है। ये महाराष्ट्र गुजरात क्षेत्रों में पाई जाती है काली मिट्टी, ध्यान रखना। कपास की खेती के लिए बहुत उपयुक्त मिट्टी है ये, ध्यान रखना, ठीक है। एक क्वेश्चन यहीं से आपको तैयार करना है, मृदा अपरदन किसे कहते हैं, इसके कारण क्या है, ठीक है, ये क्वेश्चन आपको तैयार करना है। और वैसे भी आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसके उद्देश्य भी याद कर लेने हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको सॉल्यूशन में ये प्रोवाइड करवा दिया, देख लीजिएगा। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी डेफिनेशन ये कब हुई थी, ठीक है, महामंदी के कारण परिणाम अच्छे से आपको कर लेने हैं। मैंने आपको कल वाले पेपर में करवा दिया ये, मैंने आपको कल ये सॉल्यूशन में प्रोवाइड करवा दिया सॉल् ये मैंने आपको हिस्ट्री में जो कल सॉल्यूशन प्रोवाइड करवाया था उसमें ये क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिया है। ये इसके आप कारण कर देंगे, ये इसके प्रभाव हो गए और ये हो गए इसके परिणाम, ठीक है। तो क्वेश्चन में जो पूछा जाए वो आप लिख देंगे, पर ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट आएगा जरूर, ये आपको अच्छे से याद रखना है, ठीक है। मैंने आपको कल भी करवा दिया था प्रोवाइड, ये इसमें भी आप देख लीजिएगा। असहयोग आंदोलन और सविनय अवज्ञा आंदोलन आपको दोनों अच्छे से करने, मैंने करवा दिए, इसमें भी आप देख लीजिएगा, कारण आपको करने, प्रभाव पेपर में आया हुआ है ना इसमें, तो ये हो गया कंप्लीट, ठीक है। अब देख लेते हैं मैप के क्वेश्चन। मैप के क्वेश्चन के लिए आपको क्या करना है, छोटा सा वीडियो पाँच छः मिनट का मैंने आपको कल प्रोवाइड करवाया था, वो देख लीजिएगा, डायरेक्टली क्वेश्चन आपके वहां से मैच हो जाएंगे। वह स्थान जहाँ सूती मिल के श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ था अहमदाबाद में, कहाँ हुआ था? अहमदाबाद में, ठीक है, ध्यान रखना। किसान सत्याग्रह चंपारण में हुआ था, कहाँ पे? चंपारण, जो कि बिहार में है। चौरी चौरा कांड मैंने आपको बता दिया गोरखपुर में, ठीक है। अभी आपको दिखाऊंगी मैप में आपको कहाँ फिल करना है। अधिवेशन बहुत अच्छे से मैंने कल के वीडियो में करवाए हैं, सारे अधिवेशन याद कर लीजिएगा, ठीक है। ये लाहौर में हुआ था, कहाँ पे? लाहौर में। जलियांवाला बाग की घटना कहाँ हुई थी? जलियांवाला बाग की घटना मैंने आपको बताई थी, कहाँ पे? अमृतसर में हुई है। तो इसके सारे आंसर आपको ध्यान रखने हैं। ये हो जाएगा अहमदाबाद, ये हो जाएगा चंपारण, ये चौरी चौरा, ठीक है, ये लाहौर और ये अमृतसर। अभी आपको मैप में दिखा दूंगी, ठीक है। इनके भी आंसर सुन लो। पश्चिम बंगाल का एक समुद्री पत्तन बंदरगाह, तो ये कोलकाता में, कहाँ पे? कोलकाता में, ठीक है। महाराष्ट्र की राजधानी नगर मुंबई, क्या लिखेंगे आप? मुंबई। राजधानी आपको याद होनी चाहिए, भारत की पूछ लेगा दिल्ली कर देंगे, ठीक है। उत्तर प्रदेश की लखनऊ।
बॉक्साइड और मैग्नीज उत्पादन का क्षेत्र, इन दोनों के आंसर उड़ीसा हो जाएंगे। क्या हो जाएगा? उड़ीसा, ठीक है। इसमें मुंबई, इसमें हो जाएगा कोलकाता। दस लाख ही नगर, ऐसा नगर जहाँ पे दस लाख से ज़्यादा जनसंख्या है, तो लखनऊ हो गया, ठीक है, कानपुर हो गया, आगरा हो गया, इनमें सबको भी फिल कर दीजिएगा। अब आपको सारे आंसर ये मैप में दिखा देती हूँ, ठीक है। ये अमृतसर हो गया, ठीक है, ये कानपुर हो गया, दस लाख ही नगर में आप लिख देंगे। चौरी चौरा ये रहा नेपाल के जस्ट नीचे, ये लखनऊ है, चंपारण ये रहा, किसान सत्याग्रह आंदोलन, ठीक है, हो गया ना, कलकत्ता ही हो गया। पश्चिम बंगाल का बंदरगाह, तो ये हो गया कलकत्ता, ठीक है। उड़ीसा जस्ट इसी के नीचे है, उड़ीसा इसी के जस्ट नीचे, आपको यहाँ पे फिल कर देना उड़ीसा, ठीक है। ये अहमदाबाद हो गया, ठीक है। यहाँ पे पोरबंदर, साबरमती, दांडी, ये सारे गुजरात में ही है, पास पास है, आपको ध्यान रखने हैं, अच्छे से मैप में फिल करके देख लीजिएगा। उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन लाहौर में हुआ था, यहाँ पे मिस प्रिंट है, लाहौर लिखना है, ठीक है। यहाँ पे अमृतसर, इस साइड आपको लाहौर लिख देना है। तो सारे आंसर आपके हो गए कवर, सारे क्वेश्चन आपको याद कर लेना, बहुत हेल्पफुल होंगे, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे, ठीक है। वीडियो को लाइक शेयर कर दिया करो, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच।